अस्सलाम वालेकुम friends, welcome welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे कश्मीर की फ़ेमस हंद कोकुर। हंद कोकुर बनाने में बहुत आसान है, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी। इस वीडियो में आपके साथ हमने शेयर किया है कंप्लीट रेसिपी, जिससे आप इजीली हंद कोकुर बना सकते हैं। इसलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिए। यहाँ पर हमने हंद ली है, आपको हंद किसी भी मार्केट से इजीली मिल जाएगी। अब हम इसको पानी में डालेंगे, फिर जाकर एक या दो सीटी आने तक पकाएंगे। इससे क्या होगा, इसकी जो बिटरनेस है वो ख़त्म हो जाएगी और ये सॉफ्ट भी हो जाएगी। पानी आपको इतना शामिल करना है जिससे जो हंद है वो पूरी तरीके से कवर हो जाए। जब तक हंद को सीटियाँ लगेंगी तब तक हम चिकन पकाएंगे। यहाँ पर हमने चिकन लिया है। अब हम इसको हल्दी वाले पानी में एक उबाल लाएंगे, उसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। यहाँ पर जो हमने चिकन यूज़ किया है वो वन राजा ब्रीड का है, आप कोई सा भी चिकन यूज़ कर सकते हैं। हम इसमें कुछ मसाले शामिल करेंगे, दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, दो लौंग, साथ में हम एक टेबलस्पून नमक भी शामिल करेंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर। अब हम इसको एक सीटी आने तक पकाएंगे। वन राजा चिकन बनाने से पहले हमें हमेशा उसको एक सीटी आने तक ज़रूर पकाना है ताकि उसका जो गोश्त है वो सॉफ्ट हो जाए। अब हम प्रेशर कुकर का लिड ओपन करेंगे। अब चेक करेंगे चिकन सॉफ्ट हुआ है कि नहीं। यहाँ पर जो चिकन है वो सॉफ्ट हो गया है। अब जाकर हम इसको फ्राई करेंगे। अगर आप नॉर्मल चिकन यूज़ करें तो आपको उसको प्रेशर देने की कोई ज़रूरत नहीं है, सीधे डायरेक्ट फ्राई कर दीजिए। यहाँ पर चिकन अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम प्रेशर कुकर को खोलेंगे, चेक करेंगे हंद सॉफ्ट हुई है कि नहीं। एक दो टुकड़े को हाथ से मसल कर देख लीजिए सॉफ्ट हुई है कि नहीं। यहाँ पर जो हमारी हंद है वो सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसको खुले पानी के नीचे एक दो बार धोएंगे। अच्छे से धो लेने के बाद हम इसको दो हथेलियों में लेंगे, फिर हल्का सा प्रेस करेंगे ताकि इसके अंदर जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। इसको हमें अच्छे से ड्राई करना है। पूरा पानी निकाल लेने के बाद हम इसको कूटेंगे। हमें इसको इतना कूटना है कि इसका पेस्टी टेक्सचर ना बन जाए। आप चाहे तो इसको मैशर में भी मैश कर सकते हैं, जो भी आपको कन्वीनियंट लगे आप उसमें कर दीजिए। कूटने के टाइम हम इसमें दो चार लहसुन भी शामिल करेंगे। यहाँ पर हंद का पेस्ट जैसा टेक्सचर बन गया है। अब हम इसको दो बॉल्स बनाकर साइड पे रख देंगे। अब हम हंद को फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए हमने सेम ऑयल यूज़ किया है जिसमें हमने चिकन फ्राई किया था। इसमें हम आधी छोटी चम्मच ज़ीरा भी शामिल करेंगे, साथ में आधा चॉप किया हुआ प्याज भी शामिल करेंगे। अब हम इसको तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। यहाँ पर इसका कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें लहसुन शामिल करेंगे। अब हम इसमें हंद शामिल करेंगे। हंद शामिल करने से पहले आप हल्का सा हंद को खोल दें ताकि इसको फ्राई करने में आसानी हो।
अब हम इसको पाँच दस मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे। अच्छे से फ्राई करने के बाद हम इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी शामिल करेंगे। अच्छे से मिला लें। यहाँ पर हंद अच्छे से फ्राई हो गई है। अब हम इसमें चिकन शामिल करेंगे। अब हम चिकन और हंद को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें पानी शामिल करेंगे। हम इसमें वही पानी शामिल करेंगे जिसमें हमने चिकन उबाला था। इस टाइम पर हम इसमें नमक शामिल करेंगे। यहाँ पर हमने एक टेबलस्पून नमक शामिल किया है और हम रेड चिली फ्लेक्स एक चम्मच शामिल करेंगे। अगर आपके पास साबुत कश्मीरी लाल मिर्च है, आप वो शामिल कर दें इसके बदले। साथ में हम एक चम्मच सौंफ का पाउडर शामिल करेंगे। इससे ज़्यादा हम और कोई भी मसाला इसमें शामिल नहीं करेंगे। अगर आप न्यूली मदर के लिए बना रहे हैं तो आप लाल मिर्च स्किप कर दें। अच्छे से मिला लेने के बाद हम इसको कवर करेंगे। फिर जाकर हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक इसका पानी कम ना हो जाए और इसके इर्द गिर्द ऑयल ना जमा हो जाए। Hand Kokur का तभी मज़ा आएगा जब हंद और चिकन अच्छे से साथ में पकेंगे। मिनिमम 10 से 15 मिनट तक हमें इसको साथ में पकाना है। यहाँ पर हंद और चिकन अच्छे से रेडी हो गया है। आपको इसको ज़रूर ट्राई करना है। बहुत ही ज़्यादा यम्मी बनता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। अगर आप न्यूली मदर के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्च स्किप करें, बाकी पूरी रेसिपी आपको इसी तरीके से फॉलो करनी है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी, हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा इस वीडियो को।